हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? मैं विकी आप सबका स्वागत करता हूं literature_planet पे। तो आइए अब हम नाउन के कुछ और कैटेगरी की बात करते हैं। आज की हमारी कैटेगरी होगी नाउन द केस। नाउन की अगली कैटेगरी द केस। अब ये केस नाउन में आकर करेगा क्या, तो सबसे पहले जानते हैं ये केस एक्चुअल में होते क्या हैं। तो देखिए, जितने भी नाउन हैं उनके चार केसेस बनेंगे। सबसे पहला case nominative case, nominative case, objective case, possessive case and vocative case, vocative case. अब ये नॉमिनेटिव केस क्या होते हैं? नॉमिनेटिव केस मतलब ऐसे नाउन जो सब्जेक्ट की तरह काम करें, जो किसकी तरह काम करेंगे? सब्जेक्ट की तरह काम करेंगे। जैसे Rama will do his work. यहां पे राम एक नाउन है और ये इसका सब्जेक्ट है, और ये सब्जेक्ट होने के साथ-साथ ये किस केस में है? नॉमिनेटिव केस में, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं अब ये ऑब्जेक्ट की तरह काम कैसे करेगा। ओके ठीक है, I gave a pen to Shyam, ठीक है ना। अब देखते हैं, मैंने बात किया था अपने पिछले की इस वीडियो में कि अगर हमें ऑब्जेक्ट निकालना हो तो क्या, किसे और किसको लगाते हैं। क्या लगाते हैं? क्या, किसे और किसको। तो आइए देखते हैं कि ये अब नाउन एक ऑब्जेक्टिव केस की रूप में कैसे काम करेगा। I gave a pen to Shyam, तो मैं एक, मैंने एक कलम दिया, किसको दिया? श्याम को। तो यहां पे श्याम किसकी तरह काम कर रहा है? ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है, ठीक है ना। अब ये पॉजेसिव केस कैसे काम करेगा, इसके लिए हम थोड़ा सा बाद में बात करते हैं। पहले देखते हैं वोकेटिव केस। ये वोकेटिव केस एक्चुअल में क्या है? देखिए, वोकेटिव मतलब होता है किसी को एड्रेस करना, किसी को संबोधित करना, संबोधन करना। जैसे हम क्लास में कभी बोलते हैं कि राहुल खड़े हो जाओ, राहुल खड़े हो जाओ, तो ये जो राहुल है, राहुल कॉमा स्टैंड अप, राहुल खड़े हो जाओ, राहुल खड़े हो जाओ, तो ये राहुल किस केस में आएगा? ये आएगा वोकेटिव केस में, ठीक है। तो आइए अब हम बात करते हैं हमारे पॉजेसिव केस।
पजेसिव केस की। तो ये पजेसिव वर्ड किससे बना हुआ है? ये बना हुआ है पजेशन से। पजेशन, पजेशन मतलब होता है अधिकार। ये क्या, ये क्या शो, अ, शो करेगा? To show the possession, to show the possession. अब देखिए, अब ये पोजेशन शो करने के लिए कैसे यूज किया जाता है? जैसे हो गया राम बुक। अब इस बुक पर हमको अधिकार शो करना है किसका? राम का, ठीक है ना। राम का हमें अधिकार दिखाना है किस पर? इस किताब पर। तो हम राम इस किताब पर अधिकार दिखाने के लिए हमने एक अपास्ट्रॉफी यस का यूज किया। अपास्ट्रॉफी का यूज यस यूज करते हैं और यूज करते हैं ऑफ। ये दोनों क्या है? ये टू सो, ये, ये पोजेशन शो करते हैं। अपास्ट्रॉफी यस या ऑफ लगा के हम पोजेशन शो करते हैं। तो आइए हम कुछ नियम जानते हैं कि ये पजेसिव केस एक्चुअल में काम करता है। तो आइए जानते हैं हम नाउन के कुछ और नियम। तो आइए देखते हैं हम पजेसिव केस को। एक ये इंटरफेस रहेगा टू शो रिलेशन और पोजेशन। जैसे अभी हमने बात किया टू शो, ये पजेसिव केस एक्चुअल में नाउन की तरह काम करके, नाउन की तरह काम कैसे करता है? टू शो रिलेशन और पोजेशन। ये क्या शो करता है? रिलेशन, किसी के बारे में संबंध बताता है और अधिकार बताने का काम करता है। By using apostrophe S of या यस के बाद में अपास्ट्रॉफी, मतलब हम अपास्ट्रॉफी यस यूज कर सकते हैं, ऑफ यूज कर सकते हैं और यस के बाद में हम अपास्ट्रॉफी यूज कर सकते हैं। वो कैसे यूज करते हैं अभी हम वीडियो में आगे जानेंगे। जैसे एग्जांपल की बात करें, दिस इज रामाज बुक। अभी अभी हमने इसी एग्जांपल की बात किया कि हमें इस बुक पर किसका अधिकार शो करना है, राम का अधिकार शो करना है, तो हम इसमें अपास्ट्रॉफी यस लगा सकते हैं, ठीक है। द पेजेस ऑफ बुक्स, अब इस किताब की, इस किताब के पन्ने, इस किताब के पन्ने, इन पन्नों पर किसका पोजेशन शो किया जा रहा है? बुक का। तो यहां पे ऑफ क्यों लग गया, अभी हम बात करते हैं कुछ आगे के नियम, नियम पर, ठीक है। बॉयज हॉस्टल, बॉयज हॉस्टल, अब यहां पे अपास्ट्रॉफी एस यहां क्यों, यहां क्यों नहीं लगा, यहां क्यों लगा है, तो आइए हम जानते हैं हमारे कुछ अगले रूल्स में। तो आइए बढ़ते हैं हमारे रूल नंबर वन की तरफ। तो ध्यान दीजिएगा, जितने भी लिविंग पर्सन, थिंग, मतलब कोई भी थिंग्स तो लिविंग हो नहीं सकती, लिविंग पर्सन जितने होंगे उनके साथ में हम अपास्ट्रॉफी यस का यूज कर सकते हैं। ठीक है, खूब ध्यान से देखिएगा, जो सिंगुलर नाउन होंगे उनमें हम अपास्ट्रॉफी यस का यूज करेंगे, अपास्ट्रॉफी पहले यस बाद में। लेकिन जब प्लूरल नाउन, प्लूरल नाउन में हमें पोजेशन दिखाना है तब पहले यस रहेगा, उसके बाद में अपास्ट्रॉफी यस का यूज हम करेंगे। कैसे? अगर मुझे लिखना है बॉयज बुक, गर्ल्स बैग, ठीक है, फादर्स बाइक, तब यहां पे आप एक चीज देख रहे होंगे कि ये जो बॉय है ये सिंगुलर नाउन है, ये जो गर्ल है ये भी सिंगुलर नाउन है, और ये जो फादर है ये भी सिंगुलर नाउन ही है। ये सब सिंगुलर नंबर में यूज हुए हैं। तब इनके साथ में अपास्ट्रॉफी यस लगा, पहले अपास्ट्रॉफी लगा है उसके बाद में यस लगा है। इसमें भी देखिए अपास्ट्रॉफी लगा है उसके बाद में यस लगा हुआ है। इसमें भी देखिए पहले अपास्ट्रॉफी यस लगा है उसके बाद में यस लगा है। और जिस पर शो किया जा रहा है पोजेशन, जिस पर अधिकार बताया जा रहा है वो उसके बाद में लिखा जाता है। इसका मतलब, इसका अगर हम फार्मूले की बात करें तो सिंगुलर नाउन अपास्ट्रॉफी एस उसके बाद पोजेशन, हम इस तरह से इसको हम फॉर्म करते हैं, लिखते हैं। लेकिन अगर प्लूरल की बात आती है, प्लूरल नाउन की बात आती है, तब हम अपास्ट्रॉफी, अपास्ट्रॉफी एस बाद में लगाते हैं, पहले यस लिखते हैं। क्यों? जैसे लिखना है हमको बॉयज, बॉयज, अब बॉयज के बाद में अपास्ट्रॉफी एस लगाना है। अब हम इसको ऐसे लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये फिर बॉयज, फिर ये हिसिंग साउंड, ये, ये हिश करने लगेगा, हमारा साउंड दूसरा हो जाएगा। ठीक है, तो हम सिर्फ यहां पे क्या लगाएंगे, यस लगाएंगे पहले और अपास्ट्रॉफी एस लगाएंगे बाद में। अब इसका मतलब ये हो जाएगा लड़कों की किताब, लड़कों की बॉयज बुक्स, लड़कों की किताबें, गर्ल्स बैग्स, या लिख सकते हैं गर्ल्स हॉस्टल। ठीक है, तो ये रहा सिंगुलर और ये रहा प्लूरल। इसमें हम जानेंगे कि जब लिविंग थिंग्स होगा, बात को हम या-, याद देखेंगे कि जब लिविंग पर्सन होंगे उसी के साथ में हम अपास्ट्रॉफी एस का प्रयोग करेंगे। और अपास्ट्रॉफी एस इसमें दो तरह के यूज हो रहा है, सिंगुलर आएगा तो पहले अपास्ट्रॉफी बाद में एस, प्लूरल आएगा तो पहले यस बाद में अपास्ट्रॉफी। तो आइए हम जानते हैं कुछ और नियम।
तो आइए बढ़ते हैं रूल नंबर टू की तरफ। रूल नंबर टू हमारा कहता है जितने भी नॉन लिविंग पर्सन हैं या थिंग्स हैं, non living things, non living things, अब पर्सन तो थिंग्स होंगे नहीं, अगर पर्सन नॉन, नॉन लिविंग हो गया तब वो फिर थिंग्स में आने लगते हैं, ठीक है। नॉन लिविंग थिंग्स, इसमें हम अपास्ट्रॉफी यस या यस के बाद में अपास्ट्रॉफी यस लिखने को क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं। इसके साथ हम लगाते हैं पोजेशन ऑफ लगाते हैं, जैसे चेयर्स लेग, ठीक है, और क्या हो जाएगा, रूप्स कलर, ठीक है, सोल। अब इसमें अपास्ट्रोफी एस लगाना गलत माना जाता है, ये क्या हो जाएगा, लेग ऑफ चेयर, ठीक है, कलर ऑफ रूफ, ठीक है, सोल ऑफ शूज। तो इस नियम में हमें, हमने जाना कि नॉन लिविंग थिंग्स जितनी भी होती हैं, अब आपके मस्तिष्क में नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में चीज़ें सामने आनी चाहिए आपके कि नॉन लिविंग थिंग्स कौन-कौन सी चीज़ें हो सकती हैं। तो वो नॉन लिविंग थिंग्स, आइए हम कुछ और जानते हैं कि अपास्ट्रोफी एस कहाँ यूज होगा और कहाँ अपास्ट्रोफी एस यूज नहीं होगा। तो रूल नंबर वन में हमने समझा कि प्लूरल नाउन के साथ में अपास्ट्रोफी बाद में लगाते हैं यस के। तो आइए क्या जानते हैं कि क्या कुछ और प्लूरल नाउन्स ऐसे हैं, क्या उनके साथ भी यही व्यवहार होना है। जैसे वुमन, वुमेन, ये भी प्लूरल है, इसका सिंगुलर क्या हो जाएगा, वुमैन, वी मैन, ठीक है। चिल्ड्रन, चिल्ड्रन, ठीक है। अब इसको ध्यान से देखिएगा कि वीमेन एंड चिल्ड्रन ये भी तो प्लूरल ही है ना, और इसके साथ में हम अपास्ट्रोफी यस लगाएंगे कि या यस के बाद में अपास्ट्रोफी लगाएंगे, यह है हमारा प्रश्न। तो देखिए ध्यान से कि वीमेन के लास्ट में जो साउंड है वो ना की आ रही है, लेकिन बॉयज के बाद बॉयज में लास्ट जो साउंड है वो स की आ रही है। मतलब इसके साथ में अगर हम एक और एस लगा देंगे तो वो मिलकर क्या बन जाएगा, वो हिसिंग साउंड हो जाएगा।
हिसिंग साउंड, हिसिंग साउंड जानते हैं ना, सांप सांप स, स करता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, बॉयज हो जाएगा, बॉयज हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम इसी हिसिंग साउंड को अवॉइड करने के लिए अपास्ट्रोफी यस जो बाद में यूज करते हैं उसका हम यूज नहीं करते हैं। जो इसमें यस लिखा रहता है उसी को हम यस मान लेते हैं, उसके बाद में हम सिर्फ अपास्ट्रोफी लगा देते हैं बस, ठीक है। जैसे अब ऐसे नाम भी हैं कि या सिर्फ ऐसा नहीं कि बॉयज और गर्ल्स सिर्फ इसके साथ में हिसिंग साउंड होता है, कोई सिंगुलर नाम भी है, सिंगुलर भी है। जैसे लिखा है पारस, पारस लिखा हुआ है, तो पारस ये तो एक लड़का है ना, एक सिंगुलर है, और इसके साथ में हम सिर्फ अपास्ट्रोफी यस का यूज, अपास्ट्रोफी सिर्फ यूज करेंगे, यस का यूज नहीं करेंगे। इसका मतलब नियम निकल के ये आता है कि सिंगुलर प्लूरल तो ठीक है, लेकिन हमें हिसिंग साउंड भी ध्यान में रखना है कि लास्ट में यस नहीं आना चाहिए। अगर यस आ गया, सा की साउंड आ गई, तो उसके बाद में सिर्फ हम अपास्ट्रोफी लगाएंगे, यस का यूज हम नहीं करेंगे, ठीक है, वो चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो। अब यहां पे देख लीजिए, वुमेन्स क्लब, ये बिल्कुल सही, सही है। चिल्ड्रंस, चिल्ड्रंस पार्टी, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस नियम में हमने, हमने जाना कि हिसिंग साउंड को हमें अवॉइड करना है, सर, वर्ड चाहे सिंगुलर हो और चाहे प्लूरल हो। तो आइए हम जानते हैं हमारे कुछ और नियम। आइए अब हम उस नियम को जानते हैं जो नॉन लिविंग होकर भी एक लिविंग की तरह काम करता है, एक पर्सोनिफाइड थिंग की कर-, तरह काम करता है। तो वो कौन-कौन से वर्ड हैं? जैसे कोई भी non living things as a person काम कर रहा हो, ये जब हम फिगर ऑफ स्पीच पढ़ेंगे तो हम ज़्यादा बेहतर से समझ पाएंगे। लेकिन अभी ये जानिए, जैसे अंधे की लाठी होना तो एकमात्र सहारा, मतलब एक नॉन लिविंग थिंग्स है, कहते हैं ना कि ये लाठी नहीं है, ये मेरे हाथ पैर है। इसका मतलब वो लाठी कैसे काम कर रही है, एक लिविंग थिंग्स की कर-, तरह काम कर रही है। तो ऐसे नॉन लिविंग थिंग्स जो पर्सन की तरह काम करते हैं उनके साथ हम अपास्ट्रोफी एस का यूज कर सकते हैं। जैसे कुछ वर्ड आपके सामने लिखे हैं, ड्यूटीज कॉल। ड्यूटीज मतलब जब हम, हम कहीं पे ड्यूटी कर रहे होते हैं और जैसे 9 बजे हमको कहीं पहुंचना है तो अचानक हमारे दिमाग में कोई होता है कि हमारी ड्यूटी क्या हो रही है, मुझे बुला रही है। इसका मतलब ये जो ड्यूटी है ये है तो नॉन लिविंग थिंग्स, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये पर्सोनिफाइड किया गया है, ये इसका मानवीकरण हुआ है, इसके अंदर कोई जीव है। जैसे सोल्स प्रेयर, आत्मा, आत्मा किसी ने देखा नहीं है, उसको निर्जीव में कंसीडर किया जाता है, लेकिन आत्मा की प्रार्थना मतलब आत्मा हमारी प्रार्थना कर रही है। वो इंग्लिश ग्रामर जो है सोल को as a non living things consider करती है। डेथ, डेथ अपने आप में भी क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स है, और नॉन लिविंग थिंग्स होने के साथ साथ जब मौत के दरवाजे पर, कहते हैं ना कि ये मौत के दरवाजे पर खड़े हैं, तो मौत का दरवाजा और आपका दरवाजा, आप तो जीव हो गए, आप तो लिविंग थिंग्स हो गए, लेकिन मौत कहाँ से जीव हो गई, मौत कहाँ से लिविंग थिंग्स हो गई? तो इसीलिए इसको भी as a living things use होते हैं। नेचर्स कॉल, नेचर्स कॉल जैसे होते हैं ना, कोई प्रकृति की कोई कॉल होती है, या कहते हैं ना कि कोई भी खतरे के पहले कुछ ना कुछ अंदेशा ऐसे नेचर के द्वारा दे दिया जाता है, उसी को हम कहते हैं नेचर्स कॉल। तो अगर कोई चीज पर्सोनिफाइड हुई है, पर्सोनिफाइड हुई है, कोई भी नॉन लिविंग थिंग्स है, उसका मानवीकरण हुआ है, उसके साथ में हम अपास्ट्रोफी एस का यूज कर सकते हैं। तो आइए अब हम और जानते हैं अपास्ट्रोफी एस कहाँ हम लगा सकते हैं। अब हम बात करते हैं उस कंपाउंड नाउन की जिसके साथ में हम अपास्ट्रोफी एस कहाँ लगाते हैं, ये हमें देखना है। कंपाउंड वर्ड क्या होता है सबसे पहले जान लेते हैं। C O M P O U N D, compound noun क्या होते हैं, मतलब वर्ड, सॉरी कंपाउंड वर्ड जो टू और more than, more than two word से मिलकर बनते हैं, जो दो या दो से अधिक शब्द वर्ड से मिलकर बनते हैं, जैसे father in law, sister in लो मत लिखना ला, है ना, और brother in law, commander in chief, commander in chief. तो इसको कहते हैं कंपाउंड वर्ड। अब ये कंपाउंड वर्ड होने के साथ साथ एक नाउन भी है। अब हम जानेंगे कि अगर इस तरह के वाक्य आ गए तब हम अपास्ट्रोफिक एस का यूज कहाँ करते हैं। तो कंपाउंड वर्ड में हमेशा लास्ट में ही हम अपास्ट्रोफिक एस का यूज करते हैं। जैसे लॉज, फादर इन लॉज, कहते हैं ना कि in laws house, in laws house, ठीक है, सिस्टर इन लॉज वर्क, ठीक है, फादर इन लॉज बाइक, ठीक है, brother in laws mobile, commander in chief's order. तो इस तरह हम जानेंगे कि कंपाउंड वर्ड जो नाउन की तरह काम करते हैं उसमें हम अपास्ट्रोफी एस का यूज हम कहां करेंगे। तो ऐसे हम अपास्ट्रोफी एस का यूज करेंगे। तो आइए अब हम जानते हैं हमारे कुछ और नियम को। आइए अब हम जानते हैं कि अगर एक सब्जेक्ट कंपाउंड सब्जेक्ट है, जैसे लिखा है कि राम एंड अब इस होम का पोजीशन हमें दिखाना है कि ये घर इन दोनों का है, तब हम अपास्ट्रोफी एस कहां लगाएंगे, किसके साथ लगाएंगे। और फिर भी हमको ये बताना है कि इनका घर एक ही घर है, इन दोनों का घर एक ही घर है, या ये घर जो है ये इनका भी घर है और इनका भी घर है, दो अलग-अलग घर हैं। तो अब हम आइए जानते हैं कैसे करते हैं। अगर लास्ट में अपास्ट्रोफी एस लगा, मतलब ऐसा कुछ लिखा हुआ है आपके सामने एक सब्जेक्ट की तरह, दो सिंगुलर नाउन एंड से जुड़े हुए हैं, दो प्रॉपर नाउन किससे जुड़े हुए हैं, एंड से जुड़े हुए हैं, और उसके जो सेकंड वाला नाउन वन एंड नाउन टू, इस नाउन टू में अपास्ट्रोफी एस लगा है, तब हम जानेंगे कि ये जो घर है ये घर भी इनका है, ये भी घर इनका है, मतलब दोनों का घर बिल्कुल सेम है। अच्छा, अगर रामाज एंड श्यामाज होम, अगर ऐसे लिखा हुआ है, अपास्ट्रोफी एस दोनों में लगा हुआ है, तब हम जानेंगे इनका घर अलग है और इनका घर अलग है, मतलब दोनों का घर अलग-अलग है। तो इस नियम में हमने जाना कि अगर सब्जेक्ट में दो नाउन एंड से जुड़े हुए हैं और किसी पोजीशन को हमें दिखाना है कि ये एक ही है कि दोनों के अलग-अलग है, तब हम अपास्ट्रोफी एस का यूज ऐसे करेंगे। तो आइए जानते हैं हमारे कुछ और नियम। तो आइए कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से इस नियम को हम और पॉलिश करते हैं और अच्छे से सीखते हैं। Sita and Sarla's school is very near. अब आपको बताना है कि ये जो पोजीशन है जिस पर अधिकार बताया जा रहा है सर सीता का और सरला का, ये स्कूल इन दोनों का है कि सिर्फ सीता का है या सिर्फ सरला का है। देखिए अपास्ट्रोफी एस बाद में लगा हुआ है, N one N two, apostrophe S N two में लगा हुआ है, बाद वाले में लगा हुआ है। इसका मतलब सीता का भी स्कूल सेम है और सरला का भी स्कूल बिल्कुल वही है, मतलब दोनों का स्कूल बिल्कुल सेम है। Sohan's and Mohan's slate is made of tin. Sohan का और मोहन का जो स्लेट है वो दोनों किससे बने हुए हैं, टिन से बने हुए हैं। अब आपको बताना है कि ये जो स्लेट है ये दोनों का एक ही है कि दोनों का अलग-अलग है। तो जब अलग-अलग अपास्ट्रोफी एस लगा हुआ है तो ये स्लेट अलग-अलग हैं। सोहन में भी अपास्ट्रोफी एस लगा हुआ है और मोहन में भी अपास्ट्रोफी एस लगा हुआ है, ठीक है। Shelley's and Wordsworth's, Shelley's and Wordsworth's poem are very interesting. जो शैली की और वर्ड्सवर्थ, इन दोनों की पोएम्स, मतलब ये जो पोएम्स जिस पर अधिकार दिखाया जा रहा है ये शैली की अलग है और वर्ड्सवर्थ की अलग है। दोनों की जो पोएट्री है, दोनों की जो पोएम है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। आज का सबसे अंतिम रूल, अगर एक ही सेंटेंस में दो अपास्ट्रोफी एस यूज हुए हैं तो क्या वो सेंटेंस सही है कि गलत है, आइए हम जानते हैं इस एग्जाम्पल के माध्यम से। लिखा हुआ है कि Rama's father's bike. क्या ये सेंटेंस सही है? ठीक है, और देखते हैं मोहन्स वाइफ्स बैग्स, बैग। ठीक है, तो क्या एक सेंटेंस में दो अपास्ट्रोफी एस लगाना सही है कि गलत है? अगर सही है तो क्यों सही है, गलत है तो क्यों गलत है? तो देखते हैं कि हमारा नियम कहता है कि एक सेंटेंस में दो अपास्ट्रोफी एस हम यूज नहीं कर सकते, उसके लिए एक नियम बनाया गया है। देखिए यहाँ पे दो नाउन आए हैं, नाउन वन जिसमें अपास्ट्रोफी एस लगाया जा सकता है, नाउन टू इसमें भी अपास्ट्रोफी एस लगाया गया। इसका मतलब क्या है? इस पर पजेशन दिखाना है हमको, इस पर अधिकार दिखाना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक फार्मूले को तैयार करेंगे, पजेशन। सबसे पहले हम किस चीज को लिखेंगे? पजेशन को लिखेंगे, मतलब जिस पर अधिकार दिखाना है। उसके बाद हम नाउन वन लिखेंगे, ठीक है, उसमें हम लगाएंगे अपास्ट्रोफी यस, उसके बाद हम लिख देंगे नाउन टू। तो आइए देखते हैं हम कैसे नाउन वन नाउन टू। अब सबसे पहले ये पजेशन है, ठीक है, तो इस पजेशन को हम पहले लिखते हैं बाइक ऑफ भी लगाना है यहाँ पे, बाइक ऑफ, बाइक ऑफ, यहाँ पे ऑफ लगेगा, bike of Rama's, bike of Rama's father. तो नियम क्या कहता है हमारा, पोजीशन लगाना है, उसके बाद में ऑफ लगाना है, फिर नाउन वन में अपास्ट्रोफी एस लगाना है, फिर नाउन टू को एज इट इज लिख देना है। फिर ये भी सेंटेंस देख लेते हैं, पोजीशन क्या कहता है हमारा, क्या है पोजीशन, बैग, तो bag of Mohan's, Mohan noun one, noun one में क्या लगाना है हमको, अपास्ट्रोफी एस वाइफ, वाइफ को हमको ऐसे ही लिख देना है, ठीक है ना। तो बैग ऑफ मोहन्स वाइफ, ठीक है ना। तो ऐसे हम दो अपास्ट्रोफी एस वाले वाक्यों को हम टैकल करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और अभी तक आप चैनल पे पहली बार आए हैं please subscribe the channel and press the bell icon.